आप चौकीदार का नारा दे रहे थे ना, चौकीदार और चौकीदार और चौकीदार लगा रहे थे, उसी टाइम पर ये फुर हो गए। आपको पता भी नहीं चला, आपके नेता इनसे मिले थे। एलआईसी के अंदर गरीब जनता का पैसा है, एलआईसी के अंदर नरेंद्र मोदी का पैसा है क्या? आप तो इतने गुस्से से देख रही है, मना कर दीजिए, कर दीजिए मना करिए। और कब से बोल रहे हैं कि नीरव मोदी आ रहा है, आ रहा है, पैदल चल के आ रहा है। अब तक तो आप पैदल आती ना तो भी पहुँच जाती। पीएनबी बैंक को चूना ला के भागा, कोई आंध्रा बैंक को चूना ला के भागा, एक और नीरव मोदी हो गया, एक और नितिन संदेसरा हो गया, तीसरा विजय माल्या हो गया, मेहुल चौकसी हो गया। तो अगर अडानी भाग गया तो पैसा किसका जाएगा? कोई मेरे को इस बात का जवाब देगा? वो संबित पात्रा चौबीस घंटे ए, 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 मी, मी, मी करके मिमी आता था ना, एक मिनट अंजना जी, ए, ए, एक, ए, एक मिनट अंजना जी, अब वो आ ही नहीं रहा है, टीवी चैनल पर आ ही नहीं रहा है। वो कहाँ है? वो दिख रहा है आपको टीवी चैनल की डिबेट पे? वो 24 घंटे आता था। बीजेपी ने अपने प्रवक्ता भेजने बंद कर दिए हैं अडानी साहब के नाम। सितंबर 2022 में अडानी साहब ने सवा दस खरब में अपनी दो सीमेंट कंपनियों को गिरवी रखा था, सवा दस खरब में शेयर्स को बेच चाहे गिरवी रख, सबसे पहले एलआईसी का चुका, उसके बाद एसबीआई का चुका, उसके बाद में 38% पैसा अडानी साहब के पास भारतीय बैंकों का है। है कि अडानी साहब अगर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट गलत है तो अडानी साहब जो है अब तक उस पर कार्रवाई क्यों नहीं करवा रहे हिंडनबर्ग के ऊपर, ये बताइए। अब उसके बाद में कुछ लोग ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि हिंडनबर्ग का काम ही यही है कि जो कंपनियों को नीचे ले आए, कंपनियों को नीचे लेके आने के बाद में फिर उनके जब शेयर डाउन हो जाए तो उनको खरीद लिया जाए, यही काम है हिंडनबर्ग का। तो अगर हिंडनबर्ग का यही काम है तो भारत देश की सीबीआई और ईडी क्या कर रही है?
मोदी सरकार कहती है कि विदेशों से हमारे देश की तरक्की हजम नहीं हो रही है, इसलिए जो रिपोर्ट है वो आई है सामने।
तो आप, आपके, आप और आपके कार्यकर्ता तो ये कहते हैं कि विदेशों में आपका डंका बज रहा है, काय बात का आपका डंका बज रहा है फिर ये बताइए। दूसरी बात ये है कि जो लोग ये लिख रहे हैं ना कि भैया जो है देश पीछे हो गया, नहीं, देश कोई पीछे नहीं हुआ, देश वहीं की वहीं खड़ा है। अडानी साहब पीछे हुए हैं, अडानी साहब की संपत्ति में जो है कम इजाफा हुआ है, आप ये समझिए। तो किसमें, इसमें नहीं नहीं मोदी जी जिम्मेदार हैं या नहीं ये तो अडानी साहब बता सकते हैं, लेकिन अडानी साहब की संपत्ति को बढ़ाने में आ, मोदी जी का एक अहम भूमिका है।
लेकिन क्या कहा जा रहा है कि सारे जो लाइसेंस है वो 2014 से पहले कांग्रेस की सत्ता में मिले हैं।
एक बात आप मुझे देख लीजिए, आप जमीनों की कीमत देख लीजिए, जो जमीन अडानी साहब को दी गई है उन जमीनों की कीमत देखिए और अडानी साहब को जमीनें कितने में दी गई हैं ये देख लीजिए। साल 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी पहली बार प्रधानमंत्री बने तब आप अडानी साहब की प्रॉपर्टी को, संपत्ति को, उनके ग्रुप को देखिएगा और उसके बाद में आज साल 2022 के अंदर आप उनको देखिएगा, साल 2022 में 23 तो लग गया है, 23 में तो अडानी साहब के शेयर्स नीचे आए हैं। आप 2022 में अडानी साहब को देखिएगा कि अडानी साहब के ग्रुप्स में किस तरीके का उछाल था, तो इसके पीछे किसका हाथ है पूरे देश को पता है।
लेकिन अडानी का जो व्यापार है वो तो जहाँ पे कांग्रेस की सरकार है वहाँ पर भी है।
देखिए, जहाँ कांग्रेस की सरकार है या जहाँ बीजेपी की सरकार है, वो मायने नहीं रखती है। सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में सरकार होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में ज़्यादातर लगभग सारे टेंडर्स होते हैं, चाहे वो एयरपोर्ट्स के हों चाहे तमाम चीज़ों के हों, ठीक है ना। तो ये बात पूरे देश को पता है। दूसरी बात ये है कि अडानी साहब जिस तरीके से एलआईसी के अंदर गरीब जनता का पैसा है, एलआईसी के अंदर नरेंद्र मोदी का पैसा है क्या? इससे पहले विजय माल्या भाग गया 9000 करोड़ रुपया लेकर, नीरव मोदी 4000 करोड़ से ज्यादा लेकर भाग गया, तो इन सब की जिम्मेदारी कौन लेगा? कौन लेगा इन सब की जिम्मेदारी? और अब लोग कह रहे हैं कि अडानी कोई भग तो रिया है। अरे भगने वाला कोई बता के थोड़ी भगेगा कि मैं भग रहा हूं। नीरव मोदी जब भागा था तो आपको बता के गया था कि मैं भाग रहा हूं? बता के गया था? किसी प्रधानमंत्री को बोल के गया था विजय माल्या मैं भाग रहा हूं? मेहुल चौकसी बता के गया था या लेटर लिख गया हूं मैं भाग रहा हूं, कल चुपचाप एयरपोर्ट से सिक्योरिटी हटा देना, मैं भाग रहा हूं? बताइए आप मुझे।
बीजेपी कहते सारे जो घोटाले थे, जो भी लोग भागे हैं वो सारे जो घोटाले थे वो उन्होंने तो यूपी की सरकार में किया है।
अरे भैया आप एक बात मुझे, भागे किसकी सरकार में है ये? जब आप चौकीदार का नारा दे रहे थे ना, चौकीदार और चौकीदार और चौकीदार लगा रहे थे, उसी टाइम पर ये फुर हो गए, आपको पता भी नहीं चला। आपके नेता इनसे मिले थे, अरुण जेटली इनसे मिले थे, नहीं मिले थे क्या? बताइए आप मुझे।
फ़ोटो दिखाकर क्या करना चाह रहे हैं?
अगर कल को फोटो दिखाकर नहीं सुनी
नहीं, राहुल गांधी जी फ़ोटो दिखाई है, फ़ोटो दिखाई है, उन्होंने कहा अडानी के साथ मोदी की फ़ोटो दिखा दी। लेकिन अगर बात की जाए तो कहने के राहुल वाड्रा वहाँ पे जो प्रियंका गांधी के जो पति हैं वो रॉबर्ट वाड्रा, हाँ उनकी भी वहाँ फ़ोटो है।
रॉबर्ट वाड्रा, देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ, रॉबर्ट वाड्रा कोई पॉलिटिक्स में है क्या? रॉबर्ट वाड्रा पॉलिटिक्स में पॉलिटिशियन है रॉबर्ट वाड्रा? ये बताइए आप मुझे।
संबंध तो है ना?
हैं? संबंध तो एक आदमी का किसी से भी हो सकता है, बात यह कि वो पॉलिटिशियन है।
नहीं नहीं, संबंध तो है ना। प्रियंका गांधी की तो पति है ना वो।
मैं क्या बोल रहा हूँ, बात वो पॉलिटिशियन है क्या? एक हर एक व्यक्ति की इंडिविजुअल राय हो सकती है। अब एक ही परिवार में दो अलग अलग विचारधारा के लोग होते हैं, हस्बैंड कांग्रेस में होता है, वाइफ बीजेपी में होती है, उसको आप क्या कहेंगे? बहुत सारे नेता हैं, बहुत सारे नेता हैं। बात यह देखी जा रही है कि क्या वो पॉलिटिशियन है। मैं सबसे बड़ी बात यह कह रहा हूं, मैं कोई प्रधानमंत्री पे अडानी के ऊपर आरोप नहीं लगा रहा हूं, मैं तो प्रधानमंत्री से यह कह रहा हूं कि उनका पासपोर्ट क्यों नहीं जब्त हो रहा, ये सवाल का जवाब दे दे, ये सवाल का जवाब दे देना। दूसरी बात यह कि एलआईसी जो सामने आकर स्टेटमेंट दे रहा है कि अडानी ग्रुप में इन्वेस्ट करने में उसको कोई डर नहीं है। आपको मैं बता दूं, साल 2022 में, सितंबर 2022 में अडानी साहब ने सवा दस खरब में अपनी दो सीमेंट कंपनियों को गिरवी रखा था, सवा दस खरब में। अब आप ये बात सोच लीजिए। इसके बाद ऑल इंडिया बैंक एम्प्लॉयज की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने एक डेटा दिया था जिसके बेस पे उन्होंने बताया कि अब तक बैंक को इतना चूना ये कॉर्पोरेटर्स लगा चुके हैं। अब आप ये सोच लीजिए कि विजय माल्या इस देश का पैसा लेके भागा, कोई पीएनबी बैंक को चूना ला के भागा, कोई आंध्रा बैंक को चूना ला के भागा, एक और नीरव मोदी हो गया, एक और नितिन संदेसरा हो गया, तीसरा विजय माल्या हो गया, मेहुल चौकसी हो गया। तो अगर अडानी भाग गया तो पैसा किसका जाएगा? कोई मेरे को इस बात का जवाब देगा?
अगर अडानी भगता है तो क्या पैसा वीरेंद्र सहवाग का जाएगा? क्या पैसा नरेंद्र मोदी का जाएगा? क्या पैसा अमित शाह का जाएगा? क्या पैसा शिवराज सिंह चौहान का जाएगा? या योगी आदित्यनाथ का जाएगा? पैसा आपका और मेरा जाएगा। यानी कहने का मतलब गरीब जनता का जाएगा, जिन्होंने एलआईसी में इन्वेस्ट कर रखा है, जिन्होंने एसबीआई में स्टेट वो इन्वेस्ट कर रखा है। सरकार तो कह ही चुकी है कि पाँच लाख रुपया मिल जाएगा, और वो पाँच लाख रुपया भी पता नहीं कब मिलेगा। सरकार क्या पता बाद में आके फिर गृह मंत्री कह दे कि वो मुँह से निकल गया था, ये भी एक जुमला है पाँच लाख का। जैसे पंद्रह लाख को जुमला बता दिया था, पाँच लाख को भी बता देंगे। इससे पहले इतने बैंक घोटाले हुए, लोगों ने अपनी जान गंवा दी। क्या दिया है सरकार ने? पीएनबी बैंक घोटाला हुआ, आंध्रा बैंक घोटाला हुआ, क्या कर लिया? कॉर्पोरेटर्स पैसा लेके भागे हैं। कॉर्पोरेटर्स की औकात है पैसा लेकर भाग जाएँ, कैसे भगते हैं?
मोदी जी ने हालत खराब कर दी है सभी की, एक अकेला सब पे भारी।
कॉर्पोरेट, मैं क्या बोलता हूँ,
देखा नहीं
नहीं क्या हालत खराब कर दी मोदी जी ने? मोदी जी से हालत अगर खराब होती ना तो अडानी का पासपोर्ट लेकर बिठा लेते कि पहले तेरे पास जो भी पैसा है उसको अपने शेयर्स को बेच चाहे गिरवी रख, सबसे पहले एलआईसी का चुका, उसके बाद एसबीआई का चुका, उसके बाद में अड़तीस परसेंट पैसा अडानी साहब के पास भारतीय बैंकों का है।
मोदी जी कहते हैं छाती ठोक के एक अकेला सब पे भारी।
कौन से भारी मोदी जी, कैसे भारी, किस पे भारी मोदी जी?
सभी विपक्ष बौखला गया है।
अरे सुनिए, कोई नहीं बौखला गया, बौखला गए हैं, सुनिए, बौखला गए बीजेपी वाले। वो संबित पात्रा चौबीस घंटे ए, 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 मी, मी, मी करके मिमी आता था ना, एक मिनट अंजना जी, ए, ए, एक, ए, एक मिनट अंजना जी, अब वो आ ही नहीं रहा है, टीवी चैनल पर आ ही नहीं रहा है वो, कहाँ है वो? दिख रहा है आपको टीवी चैनल की डिबेट पे? वो चौबीस घंटे आता था। बीजेपी ने अपने प्रवक्ता भेजने बंद कर दिए हैं अडानी साहब के नाम से, लेकिन न्यूज चैनल वाले फुल टू फुल डिफेंड कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं कोई हिंदू मुसलमान मिल जाए। देख रहे हैं ना, रामचरितमानस का मुद्दा उठा रहे हैं जी।
बड़ा हाथ था अडानी जी का अर्थव्यवस्था को उठाने में।
अर्थव्यवस्था को उठाने में अडानी साहब का कौन सा हाथ हो गया? अडानी साहब इकोनॉमिस्ट है क्या है अडानी साहब हैं?
बिजनेसमैन।
तो बिजनेस, एक मिनट, बिजनेसमैन तो है। एक बात आप मुझे बताइए ना, अर्थव्यवस्था को कैसे उठा दिया? अर्थव्यवस्था की तो स्थिति आज भी खराब है, डॉलर जो है दिन प्रतिदिन ऊपर आ रहा है, रुपया नीचे जा रहा है, अर्थव्यवस्था कब ऊपर आई है?
टैक्स देते हैं।
सरकार तो लगातार कहती रही है कि पहले कोरोना काल आ गया इसलिए अर्थव्यवस्था बैठ गई, और आप कह रहे हैं अर्थव्यवस्था, कोरोना काल से याद आया, कोरोना काल के समय में जब लोगों के पास खाने को रोटी, पहनने को कपड़ा और सर ढकने को छत नहीं थी, मकान नहीं था, उस टाइम पर अडानी साहब की प्रॉपर्टी में कितना इजाफा हुआ, उनके ग्रुप में कितना इजाफा हुआ, मना कर दीजिए आप। आप तो इतने गुस्से से देख रही हैं, मना कर दीजिए, कर दीजिए मना करिए।
लेकिन मोदी मोदी लगातार वहाँ पे कहते हैं संसद में कि 2004 से लेकर 2014 के बीच में काफ़ी ज़्यादा भ्रष्टाचार हुआ है।
एक बात आप मुझे बताइए, साल 2014 से लेकर 22 तक भ्रष्टाचार नहीं हुआ है? तो विजय माल्या कैसे भागा, नीरव मोदी कैसे भागा, मेहुल चौकसी कैसे भागा? मोदी जी कैसे बोल देते हैं? मोदी जी जनता से झूठ बोलते हैं? मोदी जी ने इंग्लैंड का रूल रेगुलेशंस पढ़ा है, हैं? वर्ल्ड के टॉप बेस्ट लॉयर्स और एडवोकेट्स पाए जाते हैं वो इंग्लैंड के हैं। इंग्लैंड का आपने पढ़ा है? इंग्लैंड में आपको गोल्डन वीजा मिल जाता है, वहां की सिटीजनशिप मिल जाती है। आपके पास राइट नहीं है कि आप इंग्लैंड के किसी भी व्यक्ति को यहाँ पर लेकर आ सकें, है आपके पास राइट? आपने पढ़ा है रूल्स एंड रेगुलेशन? तो मोदी जी किस बेस पे बोलते हैं कि मैं नीरव मोदी को ले आऊंगा, हैं? और कब से बोल रहे हैं कि नीरव मोदी आ रहा है, आ रहा है, पैदल चल के आ रहा है। अब तक तो आप पैदल आती ना तो भी पहुंच जाती।
कार्रवाई तो हो रही है ना।
विदेश में डंका बज रहा है मोदी जी का।
है?
नहीं, कार्रवाई तो की जा रही है।
अरे विदेश में डंका बज रहा है, आपका दिमाग कुछ खराब है क्या? अभी तो आप कह रहे हैं कि विदेश वालों से, नहीं नहीं, अभी आप ये कह रहे हैं चैनल देखने के लिए आप ही लोग काफी हैं।
चैनल में देखते नहीं हो आप?
अब मैं भी चैनल देखूंगा तो मेरा भी दिमाग खराब हो जाएगा। आप देख तो रहे हैं चैनल, आप देख रहे हैं ना, देख रहे हैं नहीं देख रहे हैं?
आपका दिमाग क्यों खराब हो जाएगा?
हैं? चैनल दिमाग खराब करने के लिए कौन सी सच्चाई दिखा रहे हैं, कौन सी सच्चाई दिखा रहे हैं?
सच्चाई हजम नहीं होती आपको?
ये वही मीडिया है जिसको विदेश से भगाया गया था, भूल गए आप? शर्म तो आती नहीं है।
अमृत काल वाली सच्चाई अमृत काल चल रहा है देश में ये सच्चाई।
देखिए अमृतकाल किस प्रकार का चल रहा है, जनता का पैसा डूबने की तादाद पे आ गया है, ठीक है। और अडानी साहब के खिलाफ लोग बोलने से इसलिए डरते हैं कि अडानी साहब डिफॉर्मेशन का मुकदमा करते हैं, मानहानि का मुकदमा ठोकते हैं, चाहे पत्रकार हो चाहे सोशल एक्टिविस्ट हो, सब पे मुकदमा ठोकने का काम करते हैं अडानी साहब।